सर कुछ तो अच्छा हो शुरुआत करने के लिए, तो आपने होम लोन रेट्स भी बढ़ा दिए। ग्लोबल स्क्रीन लग रहा था फ्राइडे के एक्शन के बाद भी थोड़ा संभलेंगे, बट आज तो काफी खराब संकेत यहाँ पर आते हुए दिख रहे हैं और कोई रिकवरी के आसार नहीं आए हैं, तो परेशानी बनी हुई है।
जी।
बट uh, सबसे बड़ी बात सर, मुझे याद है अब पिछले दस दिन से आप कह रहे हैं नौ मई ये इंपॉर्टेंट डे होने वाला है बाजारों के लिए और नौ मई आ चुका है और बाय कोइंसिडेंस नौ मई मंडे ही है।
हाँ जी हाँ।
बताएं सर, नौ मई तो अब आ गया, कुछ अच्छा दिख रहा है आज के लिए या फिर?
दीप देखिए, आज के दिन की दो, दो वजह से इंपॉर्टेंस थी।
जी
पहली वजह है कि एक हमारे अपने लिए एलआईसी के आईपीओ का रिस्पांस, और दूसरा ग्लोबल मार्केट्स में रूस के लिए आज विक्ट्री डे के तौर पर माना जाता है।
एब्सोल्युटली।
तो पहले किसकी बात करनी है वो बता दीजिए।
पहले थोड़ा ग्लोबल समझ लेते हैं फिर अपना बात करेंगे।
ग्लोबल समझ ले तो जहां तक सवाल है रशिया का, अगर आज कुछ एक्शन होना है, कुछ कहना है, अच्छा या खराब, तो वो एक अच्छा दिन हो सकता है जिस दिन पुतिन साहब कुछ ना कुछ बोलें। जाहिर सी बात है उनके लिए विक्ट्री डे है, तो वो <coughs> मतलब विक्ट्री डे का मतलब ये मत समझिएगा कि वो यूक्रेन को जीत गए और उसकी घोषणा होने वाली है, ऐसा नहीं है।
जी करेक्ट। हाँ
उनका ऐतिहासिक विजय दिवस है जो वो हर साल मनाते हैं। इसलिए पूरी दुनिया की नजरें नौ मई पर है कि रशिया में नौ मई को क्या कुछ बड़ा हो सकता है। वो बड़ा होने में पॉजिटिव साइड पर भी हो सकता है, नेगेटिव साइड पर भी।
यस
नेगेटिव साइड पर लोग ये मानकर चल रहे हैं कि हो सकता है आज के दिन पुतिन साहब ऑफिशियली युद्ध डिक्लेयर करें। अभी तक वो युद्ध, इसे युद्ध नहीं मान रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम कुछ मिलिट्री ऑपरेशंस कर रहे हैं, ये युद्ध नहीं है, उनकी तरफ से उनका ऐसा मानना है। तो अगर वो ऑफिशियली युद्ध डिक्लेयर करते हैं या फिर न्यूक्लियर वॉर वाली सिचुएशन के बारे में फिर से चेताते हैं, डराते हैं या ऐसा करने का कोई इशारा करते हैं, तो वो बाजारों के लिए खराब होगा। दूसरी तरफ अगर वो कहें कि ठीक है लड़ लिए भाई, दो महीने से ज्यादा हो गए, अब कितना लड़ेंगे, चलिए आइए शांति करते, बातचीत करते, हमारा विजय दिवस है, इस पर हम बड़े दिन हम थोड़ा लचीलापन दिखाकर बातचीत करने के मूड में हम बन सकते हैं, तो वो भी बाजारों के लिए राहत की बात होगी। इन दोनों ही सिनेरियो में मार्केट का रिएक्शन क्या हो सकता है? अगर दूसरा सिनेरियो हो, सिनेरियो हो जिसमें वो थोड़ा नरम रुख रखे, बातचीत के लिए प्रस्ताव रखे और बोले कि हम इस बड़े दिन में रूस और यूक्रेन दोनों की जनता को हम एक ये बड़ी राहत वाली बात देना चाहते हैं, तो बाजारों के लिए एक मूड सुधारने वाली बात होगी।
जी
दूसरी तरफ अगर वो धमकी दे हम फुल फ्लेज अटैक करेंगे और अब मामला खत्म करने की तरफ हमें आगे बढ़ना है, बहुत हो गया दो महीने से, तो फिर ऐसी सिचुएशन में दीप बाजारों का रिएक्शन थोड़ा खराब और हो सकता है और तब आप फिर से आठ मार्च के जो लोज हैं बाजार के, उन लोज की तरफ जा सकते हैं।
जी
और आठ मार्च के लोज में आपको बता दूं, हमने निफ्टी पर पंद्रह हजार छह सौ इकहत्तर इंट्राडे में देखा था, पंद्रह हजार आठ सौ तिरसठ क्लोजिंग बेसिस पर देखा था।
जी
बैंक निफ्टी पर बत्तीस हजार के, तैंतीस हजार के नीचे के लेवल थे जो बत्तीस हजार एक सौ पचपन इंट्राडे में था और बत्तीस हजार आठ सौ इकहत्तर, यानी कि ब्रॉडली आप फिर ऐसे में पंद्रह छह सौ, पंद्रह आठ सौ या पंद्रह सात सौ, पंद्रह नौ सौ की रेंज में जाकर वहां सपोर्ट ले सकते हैं, वहां रुक सकते हैं अगर ऐसा कुछ होता है तो। और निफ्टी पर आप बत्तीस आठ सौ, तैंतीस हजार की रेंज तक पहुंच सकते हैं। ये रिस्क आपके लिए खुल जाती है अगर कुछ खराब होता है तो।
खुल जाती है जी
और वो और वैसे भी आप देखिए ओवरऑल ग्लोबल मार्केट्स कोई आपको अच्छा संकेत दे नहीं रहे, अमेरिकी बाजार लगातार गिर रहे हैं।
नहीं दे रहे।
लेकिन जब एक तरफा गिरावट हो तब आपके उस गिरावट में में बॉटम करना जल्दबाजी होगी, लेकिन जहां गिरावट रुकने का पहला संकेत आता है वो बड़ी खराब खबर पर आता है, क्योंकि ते, तेजी के बाजार में जब बड़ा टॉप बनने का या पहले जहां ऊपर जाकर रुकना चाहिए वो संकेत किसी बड़ी खबर पर आता है, जब जब सबको लेना होता है।
यस यस सर
मंदी के मार्केट में जब सबको बेचना होता है तब आपको वहां पर बड़ा सपोर्ट मिलता है, और वो तब हो सकता है अमेरिका ऑलरेडी कमजोर है, काफी हद तक कुछ प्राइस इन है, फिर अगर ऐसे में रशिया की तरफ से खराब संकेत आए तो फिर वो आपको लगभग लगभग पंद्रह छह सौ आठ सौ जहां हम पहले पहुंचे थे आठ मार्च को बैंक निफ्टी पर तैंतीस हजार के नीचे, वहां पर जाकर हम उन लोस को टेस्ट करके रुकने की कोशिश करेंगे।
एग्जैक्टली
ये एक आइडियल सिनेरियो डेटा के लिहाज से, डेटा और न्यूज दोनों को साथ में मिलाकर देखें तो ऐसा हो सकता है।
राइट
तो ग्लोबली मुझे लगता है क्योंकि आज नौ मई है, नौ मई तक नजर है, सवाल आज आपने पूछा, मुझे लगा कल पूछेंगे तो आज <laughs> कल रिव्यू करेंगे, हाँ, लेकिन आज ग्लोबल मार्केट के लिहाज से ये दिन इंपॉर्टेंट है।
<laughs> कल तो रिव्यू करेंगे, आज प्रीव्यू ले लिया। जी।
अगर इस इस इवेंट को हटाकर देखें तो बाकी अमेरिकी बाजारों का हाल बड़ा बुरा है। किसी भी तरह से एलआईसी को हम बाद में डिस्कस करते हैं, लेकिन किसी भी तरह से अमेरिकी बाजार कोई रिकवरी के मूड में है नहीं। और सबसे बड़ी बात यह दीप कि अमेरिकी बाजार, देखिए बाजार दो वजह से घटते बढ़ते हैं, एक तो कोई खबर हो और जिस खबर के दम पर एक्शन दिखे तो हमें पता है कि भाई बाकी सब ठीक चल रहा है, कुछ बदला नहीं है, लेकिन खबर ही ऐसी क्या करें, है ना, कि ये तो न्यूज आ गई, जैसे कि गवर्नर साहब आकर ब्याज दरें बढ़ा गए, तो उसमें कोई क्या कर सकता है, तो खबर ही ऐसी है, उस पर गिरना है।
जी। करेक्ट
लेकिन बिना खबर के जब बाजार गिरते हैं तो वो थोड़ी चिंता ज्यादा होती है। इसका मतलब है कि किसी का तो ऐसा व्यू है जो न्यूज पर नहीं है, प्योरली फंडामेंटल्स पर है, प्योरली वैल्यूएशंस पर है, या प्योरली फ्यूचर को देखकर कोई ऐसा व्यू ले रहा है।
करेक्ट
सो अमेरिकी बाजारों में पिछले दो तीन दिनों से जो कमजोरी है वो कोई न्यूज पर नहीं है, और न्यूज पर कमजोरी नहीं होना ज्यादा चिंता की बात है, है ना।
एग्जैक्टली कि पता नहीं चल रहा।
न्यूज पर, हाँ, न्यूज पर गिर जाए समझ में आता है कि चलो फेड ने गिरा दिया, चलो आरबीआई ने गिरा दिया, कुछ भी हो गया, वो, वो एक अलग चीज है।
करेक्ट ट्रिगर मिल गया।
लेकिन बिना न्यूज के आप गिर रहे हैं और अच्छे खासे गिर रहे हैं, इसका मतलब है कोई तो फंड मैनेजर, कोई तो इन्वेस्टर ऐसा है जो ये व्यू स्ट्रांग लेकर बैठा है कि नहीं मार्केट में तेजी नहीं है।
एग्जैक्टली राइट
सो, वो मेरे लिए ज्यादा चिंता की बात है, क्योंकि न्यूज का असर लिमिटेड होता है। होता है ना कि आ, आपका कोई प्रिय आपको छोड़ जाए, कुछ हो जाए, तब भी आपको थोड़े दिनों बाद वो झटका आपका जो लगता है आप उससे उबर जाते हैं। वो कहते हैं समय है ना जो सबसे बड़ी दवा है, बुरी से बुरी चीजों को भुला देती है, राइट।
हम्म करेक्ट
तो ऐसे में अगर आप किसी खराब न्यूज से गिरे तो थोड़े टाइम बाद उसको भूल जाते हैं, चलो हो गया, खत्म करो बात, आगे अब नेक्स्ट न्यूज क्या है।
हम्म संभल जाते हैं। करेक्ट हम्म
लेकिन जब आप बिना वजह गिर रहे हैं तो ये थोड़ी चिंता की बात है। और इसका मतलब ये कि अमेरिका की इकोनॉमी के फंडामेंटल्स को लेकर, वहां की महंगाई और ब्याज दरों को लेकर, और वहां की कमाई, कंपनियों की कमाई को लेकर बाजारों का कॉन्फिडेंस थोड़ा हिला हुआ है, जो कि एक अच्छा संकेत नहीं है। तो ये ये एक चिंता की बात जरूर है इस वक्त।
चिंता की बात बनी हुई। ठीक है सर। अच्छा, क्योंकि 9 मई के हिसाब से जो दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर था उस पर भी एक बार बात कर लेते, फिर हमारे बाजार का सेटअप समझेंगे।